<clears throat> देखिए, हम सेल की बात कर रहे थे कि सेल का ईएमएफ होता है, क्या करता है वो? वो चार्जेस को पुश करता है, ठीक है, और चार्ज को पूरे सर्किट में घुमाता है। कौन से चार्ज? एनर्जी वाले चार्ज, जिसमें एनर्जी होती है। और जब चार्ज थक जाते हैं तो लौट के फिर सेल खाना खिलाता है, ले बेटा खा ले और चल काम पे, यही करता है। लेकिन मजबूरी ये होती है कि मान लिया मेरे पास सेल 1.5 वोल्ट की है, 1.4 वोल्ट की है, इतनी वोल्ट की होती है सेल्स। और अभी बहुत बड़ा सेल आपको जो मार्केट में मिलता है जनरली वो टार्च का मिलता है, एक इतना बड़ा मोटा सा जो होता है। इसके बाद और पतले वाले थे पेंसिल सेल, फिर एसी वाला सेल, फिर और पतला। तो यानी कि हमको तो गाड़ी को स्टार्ट करना है तो स्टार्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा वोल्टेज चाहिए ना, 1.5 वोल्ट से काम थोड़ी चलेगा, घड़ी चलाने के लिए तो काम चल जाएगा। तो इतनी ज़्यादा के लिए तो एक सेल बहुत बड़ी बनाए, तो एक बहुत बड़ी सेल की बजाय हमने क्या किया कि सेल को जोड़ दिया उठा करके, बहुत सारी सेल जोड़ दी, ठीक है। अब कैसे जोड़ने से क्या होता है वो तो बात की बात है। तो पहला कॉम्बिनेशन क्या हो गया, इन सीरीज। पहला हम कॉम्बिनेशन कौन से ले रहे हैं, लेके आ रहे हैं, इन सीरीज, कि इन सीरीज में हम किस प्रकार से सेल्स को जोड़ते हैं, जरा अपने समझने की कोशिश करिएगा। पहली बात, सीरीज में जोड़ते वक्त हम यहाँ पर ईएमएफ सेम लेंगे। अब आप कहेंगे अगर अलग-अलग हो तो, तो दिक्कतें क्या आएगी, अभी हम बात करते हैं, बस समझ लीजिए, बात लिखिएगा। देखिए हमने कहा एक सेल ये है और इसका ये है इंटरनल रेजिस्टेंस, इसके बाद दूसरी सेल ये है, इसका ये इंटरनल रेजिस्टेंस। इसी प्रकार से एन सेल्स हैं, ये पॉजिटिव निगेटिव इंटरनल रेजिस्टेंस। इस प्रकार से हमने एन सेल्स को सीरीज में जोड़ दिया। नंबर ऑफ सेल्स कितनी जोड़ी हमने, नंबर ऑफ सेल्स कितनी जोड़ी हमने, एन जोड़ी। और ईएमएफ ऑफ ईच सेल, हर सेल का जो ईएमएफ है वो कितना है, कैपिटल ई, ठीक है। ईएमएफ बोले तो energy given by the cell per unit charge, work done by the cell, बात वही है, ये ईएमएफ है। अब आप कहेंगे सब अलग-अलग हो तो अलग-अलग नहीं मानेंगे हम, दो चार में चल जाएगा, लेकिन एन सेल्स, एन जो है उसमें मानने में दिक्कत आएगी। दिक्कत क्या आएगी अभी हम बता रहे हैं। अच्छा, इन सबके इंटरनल रेजिस्टेंस भी हमने क्या माने हैं, सबके सेम माने हैं, यानी कि internal resistance of each cell, internal resistance of each cell वो स्मॉल are, क्या बता रहे हो, ईच सेल एन आर कहाँ से हो जाएगा, ईच सेल बोला गया भाई, अंग्रेजी तो समझो कहाँ लिखी हुई है, ठीक है, ईच सेल बोला गया, हर सेल के बारे में बात की गई। अब देखो ध्यान से, देखिए अगर सेल है तो उसमें और उससे करंट आप ले रहे हो तो इंटरनल रेजिस्टेंस तो होगा ही होगा, क्योंकि आयंस का आपस में टक्कर होना ही होना है, वो तो होना ही है। अब हमने क्या किया, ये सेल्स जो है किसी एक्सटर्नल रेजिस्टेंस में करंट भेज रही है, यानी कैपिटल आर क्या है, लोड रेजिस्टेंस कह सकते हो या इसको एक्सटर्नल रेजिस्टेंस कह सकते हो। हम कितना भी सही बनाते हैं, जब हम इसमें देखते हैं तो ऐसे टेढ़ा जैसे दिखाई पड़ रहा है, ये पतला है वो ऐसे मोटा दिखाई पड़ रहा है, ऐसे नहीं, ऐसे ध्यान ध्यान पड़ रहा है, उसमें दिखाई पड़ रहा है, अरे दिख रहा होगा, ठीक है। यानी कैपिटल आर क्या है आपका, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस। अब जरा प्रैक्टिकली समझिएगा लफड़ा क्या है। टोटल ईएमएफ सेल का कितना होगा, <coughs> टोटल ईएमएफ ऑफ कॉम्बिनेशन, इस कॉम्बिनेशन का टोटल ईएमएफ कैसे निकलता है जरा समझने की कोशिश करो। एक तो याद कर लेंगे भाई हम, ठीक है, नहीं क्यों ऐसा होगा इसको मालूम है, क्यों ऐड कर दें यही तो हम जानना चाहते हैं। अभी तो अभी अभी तो अभी तो पैरेलल में जोड़ेंगे तो नहीं ऐड करेंगे। जरा ध्यान से समझिएगा। एक्चुअली हो ये रहा है कि ये एक सेल है, ये वोल्टामीटर है, इसकी ये पॉजिटिव प्लेट है, ये नेगेटिव प्लेट है, और एक ये सेल है, ये वोल्टामीटर है, ये पॉजिटिव प्लेट है, ये नेगेटिव प्लेट है, आपने इसको जोड़ा है, ठीक है। तो एक्चुअली में इसके अंदर से जो आयन आया होगा वो यहाँ से एनर्जी लेके आया होगा ना, और इसके बाद उसके बाद रास्ता कौन सा है, इसके अंदर से होके आना पड़ेगा ना। तो जब इसके अंदर से होकर आएगा तो ये भी तो एनर्जी देगी, हर एक सेल के अंदर से होके आ रहा है ना। तो सिंपल सी बात है कि हर एक किचन में जा रहे हो, चाची क्या बनाए हो आज, <laughs> अब खिसिया रहे हो माँ, तो चाची तो जो बनाएंगे देंगे देंगे, ठीक है। जैसे हमारे एक बार था कि छोटा बच्चा वो था, चचेरा भाई था, उसको बीमार था, तो उसने अम्मा से कहा चाची क्या बनाए हो, अम्मा ने कहा बताना नहीं, क्योंकि उसको खाना मना था। हमने कहा हलवा, उन्होंने कहा हलवा बताया क्यों दिया, गुस्से में मारा हमारे, बड़ी तेज से हमला किया माताजी ने हमारे ऊपर, काहे से, कलछुल से, और कलछुल सीधी लग गई, हमने सर हिलाया, सीधी घुस गई, फिर <laughs> खून निकलने लगा। अब वो ये नहीं कह रही कलछुल हमने मारा, तुमने सर क्यों टेढ़ा कर दिया, बड़ा मुश्किल है, मतलब कलछुल मारोगे तो सीधे रहेंगे। <laughs> तो भाई ये वाला जो आयन है ये इस वाले किचन से खा के इसके अंदर घुस के आ गया, तो ये भाई साहब कुछ तो खिलाएंगे ना इनको, आए हो तो बेटा अच्छा नाश्ता ही कर लो। तो यानी कि ये जितने भी यहाँ से जो एक आयन निकलेगा, इधर देखिए हर सेल के अंदर से होता हुआ जाएगा ना, तो हर एक एनर्जी, हर एक सेल उसको क्या करेगी, एनर्जी देगी। तो एनर्जी पर यूनिट चार्ज को हम क्या कहते हैं, ईएमएफ। यानी टोटल ईएमएफ क्या हो जाएगा कॉम्बिनेशन का, एन टाइम्स हो जाएगा, एन ही हो जाएगा, नहीं हो जाएगा। अच्छा टोटल इंटरनल रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, total internal resistance, internal resistance ये एनआर हो जाएगा, इंटरनल की बात हो रही, क्योंकि जितने रेजिस्टेंसेस वो काहे में है, सीरीज में है, करंट यहाँ कहीं ब्रेक तो हो नहीं रही है। अगर कहेंगे total resistance of circuit, total resistance of the circuit is equal to N R plus capital R. तो अगर मैं करंट इन द सर्किट निकालता हूं, current in the circuit, current I is equal to क्या होगा, total EMF on total resistance. तो इस प्रकार से करंट हमको मिलेगी। अब बड़ी घटी हो तो बात की बात है, पहले इसको नोट करिए। अब क्वेश्चन ये है कि भाई आपने अगर ईएमएफ वाली जो सेल्स हैं ये सीरीज में जुड़ा तो करंट में फ़ायदा हुआ कि नहीं हुआ, करंट बढ़ी कि नहीं बढ़ी, पता नहीं, नहीं कैसे मालूम आपको बढ़ गई है? अरे यार नीचे भी तो एन घुस गया करके, ये नहीं मालूम होगा पा रहा है ना। अगर आप कहें भाई एन टाइम्स ऊपर हो गया तो भाई साहब नीचे भी तो एन टाइम्स हो गया है, तो यानी कि ये बड़ा घटा हमको नहीं मालूम। तो यहाँ दो केस लेने पड़ेंगे स्पेशल केस, क्योंकि यहाँ डिसाइड, डिसाइडिंग फैक्टर कौन है, डिनोमिनेटर है, ठीक है। तो यहाँ पर दो केस लेंगे स्पेशल केस, स्पेशल केस जरा समझने की कोशिश करिए। नंबर वन, अगर हम मान लें कि जो इंटरनल रेजिस्टेंस है is much much greater than capital R, कहीं कहीं पर स्मॉल आर केवल लिखा हो तब भी काम चलेगा। अगर इंटरनल रेजिस्टेंस की वैल्यू एक्सटर्नल से बहुत ज़्यादा है तो फिजिक्स कहती है, वो एक रहीम दास जी दोहा लिखे थे, रहीमन देख बड़े को लघु न दीजिए डार, ऐसा सुना है ना, जहाँ काम आवे सुई काह करे तलवार, सुने हो नहीं सुने हो? लेकिन फिजिक्स कहती है ऐसा कुछ नहीं है, बड़े जहाँ हो छोटों को घुसो हो, बेटा अपना काम करो जा करके। यहाँ बड़ा कौन है, सबसे छोटा कौन है, कैन घुसो, चलो हटो यहाँ से। तो इसको हटा दिया गया। तो I is equal to क्या हो जाएगा, N E upon N R. तो I is equal to क्या हो गया, ई अपान आर। अच्छा, अगर मैं कहूँ ये करंट कौन सी है, इधर देखिए ये करंट है, टोटल करंट इन सर्किट यही तो है आपकी। अगर हम कहें कि एक सेल कितना करंट दे रही है, current given by one cell, current given by one cell, अगर हम कहें कि एक सेल कितना करंट दे रही है, मैं उसको I one मान लेता हूं, तो अब आप करंट कहाँ मेजर कर रहे हो, सेल के अंदर घुस जाओ भाई, सेल का रेजिस्टेंस दिया है ना, तो सेल के अंदर करंट कितनी दिखेगी, ई अपान आर, और उतनी ही बाहर दिखेगी। तो एक सेल करंट कितनी दे रही है, ई अपान आर, और यही करंट आपकी कॉम्बिनेशन की है। इसका मतलब क्या होता है कि सीरीज कॉम्बिनेशन में अगर इंटरनल रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा है तो आपको एक सेल के बराबर ही करंट मिलेगी, ठीक है। यानी करंट चाहे इतनी आप सेल लगा दीजिए, क्योंकि उसके अंदर ही सब लड़ाई दंगा शुरू है, तो करंट कहाँ से देगी, ठीक है, समझ में आई बात। अच्छा, दूसरा केस देख लीजिए, पहले देख लीजिए फिर बात करते हैं। अगर हम मान लें कि N R is much less than capital R, यानी अब कौन बड़ा है, कैपिटल आर बड़ा है, तो आई की वैल्यू क्या होगी, करंट इन द सर्किट की बात हो रही है, तो एन ई अपान आर। अच्छा, अगर हम माने कि current given by one cell, current by one cell हम कैपिटल आर में करेंगे तो आई, I one बराबर क्या होगा, ई अपान आर, यानी कि आपका एन टाइम्स यानी कि आपने क्या, क्या देखा, आई बराबर N types of I one. यहाँ पर क्या देखा आपने, आई I one के इक्वल है, यानी कि अगर इंटरनल रेजिस्टेंस की वैल्यू बहुत छोटी है तो आपको एन टाइम्स करंट मिलेगी। यानी अगर आपको सेल को सीरीज में लगाना, अगर वोल्टेज बढ़ाना है तो किसमें लगाओगे, मतलब वोल्टेज को बढ़ाना है तो सीरीज में लगाना है। और वोल्टेज कैसे लग-, सीरीज में कैसे लगाते हैं, हर एक निगेटिव को पॉजिटिव से, जरा टार्च के सेल कैसे आप डालते हैं, टार्च का एक सेल ऐसे होता है, उसमें यहाँ देखो ऐसे टिप ऐसा बना होता है, ठीक, ये पॉजिटिव होता है, ये निगेटिव होता है। फिर दूसरी सेल कैसे लगाते हैं आप, दूसरी सेल आप ऐसे लगाते हैं ना, ये ऐसे ऐसे लगाते हैं ना, तो इसके निगेटिव से दूसरे का पॉजिटिव लगाते हैं। फिर तीसरी सेल जो इस प्रकार से क्या होता है, उसका ईएमएफ बढ़ जाता है। लेकिन करंट बढ़ेगी या घटेगी, एक और डिसाइडिंग फैक्टर होता है, the internal resistance of the cell. ठीक है भाई, मान लिया अंदर ही वैसे किसी का मेहमान आए और उसको खाना नहीं देना था तो क्या करेंगे, घर में लड़ाई शुरू कर दो। तो वाइफ ने कहा ये तो शाम को भी खाना खाएगा, बोले कुछ नहीं, हाँ हम तो लड़ाई कर लेते हैं। जब अंदर ही लड़ाई कर लोगे तो अंदर ही एनर्जी खर्च हो जाएगी, बाहर जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो लड़ाई करना शुरू कर दिया। मेहमान तो खाना खाने के लिए बैठा, वो लड़ने में जुटे हुए थे। तो बोले हम जा रहे हैं, बोले जाओ, चला गया। और जब बाहर निकले तो वाइफ ने कहा होगा उससे, भैया तुम तो लड़ाई लड़ रहे थे। बोले लड़ाई नकली लड़ रहे थे, हम कोई असली थोड़े लड़ रहे थे। मेहमान सुन रहा था, फिर घुस आया अंदर, बोला हम हो तो नकली तो बाहर गए थे, असली थोड़े गए थे, खाना बनाओ। तो यानी कि अगर इंटरनल रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा है, अंदर ही लड़ाई कर, कर डालोगे, आयन जा रहे हैं करंट फ्लो कराने के, तुम जूता लात करे जुटे हो, तो वहाँ गड़बड़ हो जाता है। ये ध्यान रखिएगा। ये यहाँ की बात मैं कर रहा हूँ, घर की बात।